दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप ITI training officer 2023 के लिए अपना जो एग्ज़ाम हुआ था उसका रिज़ल्ट किस प्रकार से चेकआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को ध्यान से देखिएगा। वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना रिज़ल्ट कैसे देख सकते हैं ITI training officer का। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ पर आपको MPPEB, MP ESB, MP employee selection board की ये ऑफिशियल साइट खोल लेना है। तो दोस्तों, आपको अपना रिज़ल्ट देखने की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से आप अपना रिज़ल्ट देख सकते हैं। यहां पर दोस्तों result department of technical education skill development and employment ITI training officer requirement test 2022, तो इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पर दोस्तों आपके सामने फाइनल रिज़ल्ट ये ऑप्शन दिखेगा। तो यहाँ पर आपको अपना एप्लीकेशन नंबर डालना है तेरह अंकों का यहाँ पर, या फिर रोल नंबर हो तो वो डाल सकते हैं आठ अंकों का। यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ डालेंगे और यहाँ पर प्रवेश पत्र पर अंकित टीएससी कोड नौ अंकों का होता है, आपके जो एडमिट कार्ड है प्रवेश पत्र उस पर होगा। अगर आपके पास में प्रवेश पत्र नहीं है अपना एडमिट कार्ड, तो यहाँ पर आपको एडमिट कार्ड वाला ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको सेकंड नंबर पर यहाँ पर department of technical education ITI training officer इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर आपके सामने सर्च टेस्ट एडमिट कार्ड, तो यहाँ पर अपना तेरह अंकों का एप्लीकेशन नंबर डालेंगे, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पर अपना विषय का चुनाव करें, सब्जेक्ट विषय कौन सा था आप वो यहाँ से पेपर सेलेक्ट करेंगे और ये कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिल करेंगे, सर्च करेंगे, यहाँ से आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। फिर यहाँ पर आपको अपना एप्लीकेशन नंबर ये डिटेल डाल के सर्च पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपका जो रिज़ल्ट है वो इस तरीके से ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर रोल नंबर, यहाँ पर आपका एप्लीकेशन नंबर, यहाँ पर कैंडिडेट नेम, यहाँ पर आपकी जो डिटेल्स है वो आ जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपका रिज़ल्ट, तो यहाँ पर पेपर जी का है, ये ITI TO computer operator का है, प्रोग्रामिंग एंड असिस्टेंट। तो यहाँ पर मैक्सिमम मार्क सौ नंबर का पेपर था। यहाँ पर ऑप्टेन मार्क, तो यहाँ पर नॉर्मलाइज फाइनल मार्क्स यहाँ पर सौ में से 58 आए हैं। तो यहाँ पर आपको अपने मार्क्स देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपका जो रिज़ल्ट स्टेटस रहेगा, यहाँ पर आप क्वालिफाई लिखा हुआ है, तो यहाँ पर आपको आप क्वालिफाई है या डिस्क्वालीफाई वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा अपना रिज़ल्ट।
उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों मेरिट वेटिंग पोजीशन, तो यहाँ पर पोस्ट कोड, यहाँ पर नेम, डिपार्टमेंट नेम, तो यहाँ पर अनरिजर्व नील ओपन में बैटिंग है और यहाँ पर अनरिजर्व फीमेल बैटिंग यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। आप कौन से नंबर पर कितनी बैटिंग है आपकी, तो वो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको पेपर ए, यहाँ पर आपका दूसरा जो पेपर था उसका भी मार्क्स यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर ये इसमें भी क्वालिफाई है, तो इसकी मेरिट वेटिंग पोजीशन भी यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ से फिर आपको प्रिंट वाला ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ से इसको प्रिंट कर सकते हैं या सेव करके रख सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप ITI training officer के लिए अपना रिज़ल्ट घर बैठे आसानी से देख सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।